जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं भारत के कुछ प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान और इन पर आधारित महत्वपूर्ण प्रश्न। चलिए शुरू कर लेते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने है कि रणथंभौर राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? नाम और जगह याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। रणथंभौर राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? तो राजस्थान इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, राजस्थान का लोक नृत्य कौन सी है? राजस्थान का लोक नृत्य आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान, तो ये भी आपका राजस्थान में है। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान ये आपका भारत में है। अगला देखिए, घना पंछी राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में है? तो ये भी आपका राजस्थान में है, घना पंछी राष्ट्रीय पार्क। यहाँ तीन क्वेश्चन जो कि राजस्थान से रिलेटेड है। पहला रणथंभौर राष्ट्रीय पार्क जो कि राजस्थान में है, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में है? राजस्थान में। घना पंछी राष्ट्रीय पार्क ये भी आपका राजस्थान में है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कान्हा राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये मध्य प्रदेश इसका राइट आंसर हो जाएगा। कान्हा राष्ट्रीय पार्क कौन से राज्य में है भारत के? मध्य प्रदेश में। पेंच राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? तो पेंच राष्ट्रीय पार्क ये भी आपका मध्य प्रदेश में है। पेंच राष्ट्रीय पार्क याद रखिएगा, मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नामदफा राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? तो नामदफा राष्ट्रीय पार्क ये आपका अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। नामदफा राष्ट्रीय पार्क अरुणाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन देखिए, सुल्तानपुर राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? ये आपका हरियाणा में है। सुल्तानपुर राष्ट्रीय पार्क हरियाणा में है, याद रखिएगा। सुल्तानपुर राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में है? तो ये आपका हरियाणा, इसका सही आंसर हो जाएगा। क्लेशर, क्लेसर राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये भी आपका हरियाणा में है। क्लेसर राष्ट्रीय पार्क हरियाणा सही आंसर होगा। दुधवा राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? देखिए दुधवा राष्ट्रीय पार्क पूछा जाता है, ये आपका उत्तर प्रदेश में है, यूपी में है दुधवा राष्ट्रीय पार्क। क्लियर है, दुधवा राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? तो उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन देखिए कि बेतला राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? बेतला राष्ट्रीय पार्क ये झारखंड में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए, सिरोही राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? सिरोही राष्ट्रीय पार्क मणिपुर में है। सिरोही राष्ट्रीय पार्क याद हो गया होगा, मणिपुर में है सिरोही राष्ट्रीय पार्क। राइट डाउन करते चलिए अपने नोटबुक में, क्लियर है, और समझते चलिए।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका कि खांचनजोंगा, खांचनजोंगा राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? ये आपका सिक्किम में है। खांचनजोंगा कहाँ पर है? सिक्किम। क्लाउडेड राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? क्लाउडेड, ये आपका त्रिपुरा में है। क्लियर है, त्रिपुरा। क्लाउडेड राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? तो त्रिपुरा इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, गल्फ, गल्फ फॉर मनार राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? गल्फ ऑफ मनार, याद रखिएगा नाम क्या है, गल्फ ऑफ मनार राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? तो तमिलनाडु इसका राइट आंसर हो जाएगा, गल्फ ऑफ मनार तमिलनाडु। अगला क्वेश्चन देखिए, शिमली, शिमली राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? तो सिमली राष्ट्रीय पार्क उड़ीसा में है, याद रखिएगा उड़ीसा इसका सही आंसर हो जाएगा। सिमली राष्ट्रीय पार्क उड़ीसा में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए, GK जीएस से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर कौन सा था? तो हड़प्पा इसका राइट आंसर हो जाएगा। और हड़प्पा अभी उसका लोकेशन क्या है ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, हड़प्पा का अभी का जो लोकेशन क्या है। और हड़प्पा जो है सबसे पुराना शहर जो कि भारत में खोजा गया, ठीक है, लोकेशन आप लोग बताइएगा कौन से राज्य में है हड़प्पा। अगला क्वेश्चन देखिए, स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है किसने कहा था? तो स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है ये बाल गंगाधर तिलक के द्वारा कहा गया वचन है, स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है। अगला क्वेश्चन देखिए, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु के नाम कौन थे? राजनीतिक गुरु कौन थे महात्मा गांधी के? तो गोपाल कृष्ण गोखले इसका राइट आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के सामने कि उत्तरी भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासक जो कि दिल्ली पर राज करने वाली प्रथम महिला शासक थी। देखिए मुस्लिम और दिल्ली पर शासन करने वाले प्रथम महिला शासक तो कौन थी? रजिया सुल्तान। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिंधु सभ्यता का पत्तन नगर बंदरगाह कौन सा था? सिंधु सभ्यता का बंदरगाह लोथल था, याद रखिएगा लोथल इसका राइट आंसर हो जाएगा। सिंधु सभ्यता का बंदरगाह कौन सा था? लोथल। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक A O Hume, A O Hume इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक ए ओ ह्यूम। अगला क्वेश्चन देखिए, महात्मा बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को क्या कहा जाता है? महात्मा बुद्ध के द्वारा दिए गए प्रथम, प्रथम उपदेश, प्रथम उपदेश को बोलेंगे धर्म चक्र प्रवर्तन। धर्म चक्र प्रवर्तन ये प्रथम उपदेश महात्मा बुद्ध के द्वारा दिया गया। अगला क्वेश्चन, किस वेद की रचना गद्य और पद्य दोनों में की गई? तो देखिए यजुर्वेद की जो रचना है गद्य खंड और पद खंड दोनों में की गई है यजुर्वेद की रचना।
अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला समाचार पत्र किन्होंने शुरू किया था? तो सैयद अहमद खां इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था? सैयद अहमद खां। अगला क्वेश्चन देखिए, किसके शासन काल में बौद्ध धर्म को भागों हीनयान, दो भागों में विभाजित किया था, हीनयान और महायान। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन जो है वो घुमा करके भी पूछ सकता है कि बौद्ध धर्म को दो भागों में बांटा गया, कौन कौन से दो भाग का नाम है? तो एक है हीनयान, दूसरा महायान। और किसने, किसके शासन काल में बांटा गया था? तो कनिष्क के शासन काल में बांटा गया था बौद्ध धर्म को दो भागों में, हीनयान और महायान। क्लियर है, हीनयान और महायान। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोधी वंश का प्रथम शासक कौन था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लोधी वंश के प्रथम सॉरी अंतिम शासक कौन था? तो इब्राहिम लोधी। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा लोधी वंश के प्रथम शासक कौन था। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रथम जैन संगीति कहाँ आयोजित की गई थी? जैन संगीति कहाँ आयोजित की गई थी? तो देखिए पाटलिपुत्र, जो कि अभी इसका न्यू नाम है पटना, ठीक है, जो कि पहले इनका नाम पाटलिपुत्र हुआ करता था। और ये जो है प्रथम जैन संगीति यहाँ पर आयोजित की गई थी पाटलिपुत्र में। अगला क्वेश्चन देखिए, दिल्ली के किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया है? विरोधों का मिश्रण किन सुल्तान को बताया है? तो मुहम्मद बिन तुगलक को बताया, ठीक है, मुहम्मद बिन तुगलक, इनको कहा गया विरोधों का मिश्रण। ऋग्वेद समाज की सबसे छोटी इकाई क्या थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा। ऋग्वेद समाज की सबसे छोटी इकाई कुल या फिर परिवार को कहा जाता है। क्लियर है, ऋग्वेद की सबसे छोटी इकाई कुल या फिर परिवार को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस शासक के पास एक शक्तिशाली नौसेना थी? नौसेना मतलब कि जो पानी में गमन करने वाली सेना, तो चोल वंश के साथ, चोल शासक के साथ सबसे शक्तिशाली नौसेना थी। अगला क्वेश्चन देखिए, संकीर्तन प्रथा, संकीर्तन प्रथा के जन्मदाता कौन थे? तो चैतन्य, याद रखिएगा, चैतन्य थे संकीर्तन प्रथा के जन्मदाता। अगला क्वेश्चन देखिए, किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आलमगीर, तो औरंगजेब को आलमगीर कहा जाता था। क्लियर है, और औरंगजेब को आलमगीर के नाम से भी जाना जाता था।
शहीद आलम उपाधि से किसे सम्मानित किया गया था? शहीद आलम, सॉरी शहीद आजम के नाम से। तो भगत सिंह को शहीद आजम के नाम से सम्मानित किया गया था। क्लियर है, शहीद आजम। अगला क्वेश्चन देखिए। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि भगत सिंह को जैसे कि फांसी दी गई थी तो किस तारीख को फांसी दी गई थी और कौन से लड़ाई के कारण, ठीक है ना। 1857 के लड़ाई के कारण दी गई थी भगत सिंह को फांसी की सजा, बट कब दिया गया था, कौन से तारीख को, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि साइमन कमीशन के विरुद्ध प्रदर्शन के दौरान किए गए लाठी चार्ज में किस राजनेता की मृत्यु हो गई थी? अच्छा, ये कमेंट कीजिएगा कि लाठी किन्होंने मारा था, ठीक है ना, लाला लाजपत राय को, ठीक है, जिनके कारण इनकी मृत्यु हो गई थी। तो यहाँ क्वेश्चन है कि किस राजनेता की मृत्यु हो गई थी, तो लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी, किनके विरुद्ध? साइमन कमीशन के विरुद्ध लाठी चार्ज के कारण। अगला क्वेश्चन देखिए, वहाबी आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? वहाबी आंदोलन के प्रवर्तक सैयद अहमद थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वहाबी आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो सैयद अहमद इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, जीएस से रिलेटेड क्वेश्चन है कि मानव शरीर का वह अंग जिसमें हड्डियों की संख्या सर्वाधिक होती है। आप लोग कमेंट भी कर सकते हैं, हड्डियों की संख्या सर्वाधिक किसमें हो सकती है, ठीक है, सोचिए और कमेंट कीजिए। हड्डियों की संख्या सबसे ज़्यादा किसमें हो सकता है? तो देखिए जो हम लोग का हाथ का जो पंजा होता है इसमें सबसे ज़्यादा हड्डियों की संख्या हो सकती है। तो यहाँ पे क्वेश्चन आपका उंगलियों में सबसे अधिक हड्डियों की संख्या होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भोजन पचने में सहायता होती है। तो देखिए भोजन पचने में एंजाइम सबसे ज़्यादा सहायक होता है। क्लियर है, एंजाइम हमारे माउथ में जो है कार्बोहाइड्रेट का पाचन होता है, वो भी टाइलिन नाम के एंजाइम के कारण जो कि लार में पाया जाता है। हमारे स्टमक में प्रोटीन का पाचन होता है जो कि एच सी एल, रेनिन और पेप्सिन के कारण होता है। क्लियर है। स्मॉल इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन में फैट का पाचन होता है जो कि लीवर से सेक्रेट होने वाला बाइल जूस और पैनक्रिया से निर्माण होने वाला पैंक्रिएटिक जूस, ठीक है, इन दोनों के मिश्रण से फैट का पाचन होता है, ठीक है, फैटी एसिड के रूप में, ग्लिसरॉल के रूप में। तो इतना सारा जो है हमारे भोजन का पाचन, और सब का सब कौन सहायक है? एंजाइम। विदाउट एंजाइम भोजन का पाचन होना इम्पॉसिबल होता है, ठीक है। और पाचित होने के बाद लास्ट प्रोडक्ट क्या बनता है, आप लोग कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। पाचित होने के बाद भोजन जब पाचित होता है उनके बाद लास्ट प्रोडक्ट क्या बनता है? तो देखिए ग्लूकोज बनता है, और ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है C six H twelve O six. अगला क्वेश्चन देखिए, एंजाइम की रचना क्या होता है? तो देखिए एंजाइम एक प्रकार का एमिनो अम्ल होता है और एमिनो अम्ल क्या होता है? प्रोटीन होता है। क्लियर है? मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत, जो कि लगभग दो से लेकर के ढाई केजी तक का होता है। यकृत जो कि यूरिन का फॉर्मेशन करता है, बाइल जूस का निर्माण करता है, शरीर के जितने भी टॉक्सिक है इनको न्यूट्रल करने का काम करता है। यकृत ही एक ऐसा सबसे बिगेस्ट और इंटरनल ऑर्गन है जिसमें रीजनरेशन का पावर सबसे ज़्यादा होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, सूर्य उदय होते समय या फिर डूबते समय लाल क्यों दिखाई देता है? तो देखिए ये है आपका प्रकीर्णन के कारण। देखिए एक्चुअल में क्या होता है, जो रेड लाइट होता है इसका प्रकीर्णन सबसे कम होता है और जो ज़्यादा फैलता नहीं है वो ज़्यादा डिस्टेंस कवर करता है। इसी कारण सुबह का टाइम और शाम का टाइम, ठीक है ना, हमें या फिर सुबह जब उगते समय या फिर डूबते समय, ठीक है ना, रेड लाइट सबसे ज़्यादा पृथ्वी तक पहुंचती है, जिसके कारण सूर्य का उदय होने के टाइम या फिर डूबते समय अधिकतर लाल कलर का दिखा देता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरों में वाद्य संयंत्र जोड़े जाते हैं, विद्युत संयंत्र। तो घरों में जितने भी इलेक्ट्रिक वायर वाला जो जो जोड़ा जाता है, फिर इंस्ट्रूमेंट जो जोड़ा जाता है वो पैरेलल जोड़ा जाता है, क्योंकि इससे बिजली का खपत भी कम होता है, ठीक है, और कनेक्ट जो घरों में जो कनेक्शन होता है वो कटता नहीं है, ठीक है। दूसरा बात है कि जो हमारे इंस्ट्रूमेंट है इलेक्ट्रिसिटी वाला वो ज़्यादा डैमेज नहीं होता। अगला क्वेश्चन देखिए, लोहे में जंग लगना एक प्रकार का रासायनिक क्रिया होता है। क्लियर है? तो लोहे में जंग लगना कौन सी क्रिया है? रासायनिक क्रिया। अब देखिए रासायनिक क्रिया क्यों? क्योंकि लंग सॉरी जो जो है जो लोहे जंग लग जाता है वो वापस रिकवर नहीं होता है, ठीक है। रिकवर तभी किया जाता है जबकि उसके ऊपर को रगड़, ऊपर का जो लेयर होता है उसको हटाना पड़ता है, तो ही जा कर के उनका असली चमक आता है। तो ऊपर का लेयर को हटाना पड़ता है, उसको वापस रिकवर नहीं किया जाता है, ऊपर का लेयर को छील के हटा दिया जाता है, ठीक है। तो जिस वस्तु को रिकवर नहीं किया जा सकता है उसको एक्चुअल में रासायनिक क्रिया बोलेंगे। क्लियर है? और जिन वस्तुओं को रिकवर किया जा सके उसको बोलेंगे भौतिक क्रिया। अगला क्वेश्चन देखिए कि पश्चिम बंगाल में किस फसल का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है? तो देखिए पश्चिम बंगाल में धान की खेती सबसे ज़्यादा की जाता है, ठीक है, धान की खेती। और उत्तर प्रदेश में गेहूं की खेती, याद रखिएगा धान की खेती पश्चिम बंगाल में जो कि खरीफ फसल है, और उत्तर प्रदेश में गेहूं की जो कि रबी फसल है, ठीक है। गेहूं कौन सी फसल है? रबी फसल, धान खरीफ फसल। अगला क्वेश्चन देखिए, यूपी में निम्न में से किस फसल सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है? तो ऑप्शन के अनुसार देखा जाए गेहूं के बाद गन्ना इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए।
प्राकृतिक चयन का सिद्धांत का प्रतिपादक का नाम क्या है? तो चार्ल्स डार्विन के द्वारा प्रकृति चयन का सिद्धांत दिया था। इनके अनुसार बोला गया कि ऐसे एनिमल, जानवर जो इस इन्वायरमेंट में रहने के लिए सुटेबल है वही जिंदा रहे, और जो इन्वायरमेंट के लिए सुटेबल नहीं था वो हमारे इस पृथ्वी से विलुप्त होते गए। ये है प्रकृति चयन का सिद्धांत। अगला क्वेश्चन, आनुवांशिक संबंधी प्रयोग के लिए मेंडल ने किस पौधे का चुनाव किया था? तो देखिए ऐसे बहुत सारे रीजन थे जिनके कारण मेंडल ने मटर के पौधे को चुना था। पहला रीजन था कि चीप कॉस्ट में मिल जाता था मटर, मतलब कि मार्केट में कम दाम में मटर उपलब्ध हो जाता था। दूसरा है कि मटर का साइज, मटर का कलर। तो तीसरा है मटर का जो फूल का जो कलर है, जैसे कि वाइट कलर होता था और बैंगनी कलर, ठीक है ना, पर्पल कलर, तो जिनके कारण उन्होंने मटर को चुना। अच्छा, नेक्स्ट अगर देखा जाए मटर का लाइफ पीरियड तीन से चार महीना का होता है, तो एक साल में कम से कम तीन से चार बार इनका एक्सपेरिमेंट किया जा सकता था। तो ऐसे रीजनों के कारण ही इन्होंने मटर के पौधे को चुना अपने एक्सपेरिमेंट के लिए, और इन्होंने एफ वन, एफ टू और एफ थ्री जनरेशन को दे करके आज हाइब्रिड जो हम लोग बीज वगैरह जो लगाते हैं ये इन्हीं का then है, इन्हीं के एक्सपेरिमेंट का then है। अगला क्वेश्चन देखिए कि मेंढक किस वर्ग का जंतु है? तो मेंढक अगर देखा जाए तो ये पानी में भी रह सकता है और ज़मीन में भी रह सकता है, तो दोनों जगह पर रहने के कारण इनको कहा जाता है स्थल जल स्थलचर यानी उभयचर यानी कि एम्फीबियन, ठीक है, एम्फीबिया कैटेगरी। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आधुनिक मानव को जंतुओं के किस वर्ग में रखा गया है? तो आधुनिक मानव को प्राइमेट्स के वर्ग में रखा गया है, प्राइमेट्स। अगला क्वेश्चन, कोशिकाओं के समूह को क्या कहा जाता है? तो देखिए कोशिकाओं के समूह को कहेंगे टिश्यू यानी कि ऊतक। मतलब अगर कहा जाता है कोशिकाओं के ऐसे समूह जो एक जैसा कार्य करे उनको कहेंगे ऊतक। क्लियर है। अगर देखा जाए ह्यूमन में तो ऊतक मोस्टली चार प्रकार का होता है। एक एपिथेलियल टिश्यू बोल सकते हैं, कनेक्टिव टिश्यू बोल सकते हैं, नर्वस टिश्यू बोल सकते हैं और मस्कुलर टिश्यू बोल सकते हैं। क्लियर है। प्लांट में भी इसी प्रकार से है। प्लांट में भी अगर बोल सकते हैं तो विभज्योतक ऊतक होता है, और इधर अगर देखा जाए तो कॉम्प्लेक्स टिश्यू में आपका फ्लोएम बोल सकते हैं, जाइलम ऊतक, फ्लोएम ऊतक, इन सब का अलग अलग कार्य है। इसको नेक्स्ट क्लास हम लोग क्लियर करेंगे जब टिश्यू चैप्टर पढ़ेंगे। देखिए मानव शरीर में आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है। देखिए हमारे नेक में क्या होता है, बटरफ्लाई शेप का एक ग्रंथि होता है, ग्लैंड होता है, जिसको थायराइड ग्लैंड कहा जाता है। इनमें क्या होता है कि टी थ्री और टी फोर हार्मोन, ठीक है, और बी हार्मोन निकलता है। जब आ, इसमें आयोडीन की कमी होता है, आयोडीन के डिसबैलेंस के कारण क्या होता है कि थायराइड ग्लैंड सूज जाता है, जिनके कारण घेंघा रोग हो जाता है। मतलब कि गर्दन जो होता है वो सूज जाता है इनके कारण। और ये किनके कमी के कारण होता है? आयोडीन के कमी के कारण। ये किसमें पाया जाता है? नॉर्मली ये नमक में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? स्मॉलेस्ट बोन। तो स्टेप्स इसका राइट आंसर होता है, जो कि मध्य कर्ण में पाया जाता है, ठीक है, मध्य कर्ण में पाया जाता है स्टेप्स। और आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है, मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी। अगला क्वेश्चन देखिए, विटामिन की खोज किसने की थी? तो फंक नाम का वैज्ञानिक ने विटामिन की खोज की थी। अगर विटामिन के बारे में देखा जाए तो vitamin A, B, C, D, E और फिर के होता है। विटामिन एच जो होता है विटामिन बी ट्वेल्व को कहा जाता है। के जिससे कि रतौंधी नाम का बीमारी होता है, ठीक है। विटामिन बी से बेरी बेरी नाम का रोग, सी से स्क्रीवी, डी से रिकेटस, ठीक है। इस प्रकार से ई जो होता है इनको ब्यूटी विटामिन कहा जाता है। और रक्त का धब्बा ना बैठना या फिर रक्त का क्लोटिंग ना होना, ठीक है, या फिर नपुंसकता मतलब कि जिसका बेबी ना होना, ये विटामिन के की कमी से होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, जीनोम चित्रण का संबंध किसमें है? तो जीनोम चित्रण का जो संबंध होता है ये आपका मस्तिष्क के चित्रण से है, क्लियर है, मस्तिष्क। अगला क्वेश्चन देखिए कि एडवर्ड जेनर द्वारा विकसित टीके का संबंध किस बीमारी से है? देखिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये सब। चेचक के का इसका राइट आंसर हो जाएगा चेचक। एड, एडवर्ड जेनर द्वारा विकसित टीके का संबंध किस बीमारी से है? तो चेचक इसका राइट आंसर हो जाएगा।